बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं restaurant style biriyani. तो जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी आपने वो फॉलो करनी है, तो आपकी भी वैसे ही खुशबूदार और लजीज biriyani बनके तैयार होगी। चावल ऐसे ही खिले खिले। तो चलिए इसमें इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज हम अपने किचन में बना रहे हैं restaurant style biriyani, जो कि मैं पहले बना चुकी हूँ, बट वो थोड़ा सा घरेलू ही स्टाइल था, रेस्टोरेंट स्टाइल वाला तो था ही, लेकिन वो कराची street style biriyani थी। और ये हमारा जो यहाँ पंजाब में restaurant style biriyani मिलती है, हम आज वो बनाएंगे। और biriyani की जो खुशबू रेस्टोरेंट में आ, जाके आप खाते हैं वो आती है, वो घर पे नहीं आती। वो भी सारे सॉल्यूशंस मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। ये देखें, इस इन ये जो है ना, ये जो बोटी है ना चिकन की, इतनी ही आपने रखनी है, इससे छोटी आपने नहीं करनी है। मतलब वैसे घर में लाके हम पता छोटा कर लेते हैं ना, इसको छोटा नहीं करना आपने, इतना ही रखना है, ठीक है। और बाकी का प्रोसेस हम जैसे जैसे चीज़ें डालते जाएंगे हम इंग्रेडिएंट्स डिस्कस करते जाएंगे। ओके, तो चले स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने प्याज लिए हैं, दो लार्ज साइज़ के प्याज हैं, ठीक है। अगर छोटे हैं तो आप तीन या चार भी ले सकते हैं। और ये इसके बीच में ये देखिए मैंने लहसुन काट के इसके बीच में ही डाल दिया, आपने भी ऐसे ही करना। और ये मैंने रफली चॉप किए हैं, कोई इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपने इसको बारीक ही चॉप करना है और आप मोटा नहीं कर सकते, क्योंकि ये बाद में घुल जाएंगे, गल जाएंगे, ठीक है। तो आप जैसे भी आपको चॉप करना हो आप इसमें कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने, तो ये गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें डायरेक्टली प्याज ऐड कर देंगे। लहसुन भी इसमें है जो मैंने प्याज डाल दिए हैं, ये देखिए ट्रांसलूसेंट होना शुरू हो गए हैं। हमने इनको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है, इसका कलर ज़्यादा चेंज अपने नहीं करना।
हमारे घर में शोर काफ़ी था तो सोचा कि वॉइस ओवर ही कर लूँ। तो यहाँ पर प्याज हो चुके हैं गोल्डन, आपने देखा पहले कितने ज़्यादा लग रहे थे, लेकिन ऑयल में डालते ही पकते ही इनका जो है वो कम हो गया है साइज़। अब हमने इसमें टमाटर ऐड कर दिया। आपने बिल्कुल इसी तरह के गोल्डन करने हैं, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करने हैं आपने, वरना वो पुलाव का टेस्ट देने लग जाएंगे और कलर भी biriyani का ख़राब होने का ख़तरा है। तो इनको आपने बस हल्का सा सौटे ही करना है। उसके बाद इसमें स्पाइसेस ऐड कर देने हैं, वो मैं आपको दिखाती हूँ कि कौन कौन से स्पाइसेस आपने इसमें ऐड करने हैं। नमक, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, ये ऐड करके आपने मिक्स करना है और उसके बाद आपने इसमें चिकन ऐड कर देना है। फ़ौरन ही आपने चिकन ऐड कर देना, ज़्यादा गलाना नहीं है मसाले को।
चिकन को आपने वाइट होने तक पकाना है। ये देखिए मेरे पास आलू बुखारा और इमली है। तो ये आपने होल आलू बुखारा और होल इमली ऐड करनी है। कोई पल्प या और बीज को अलहदा नहीं करना, इमली के बीज भी आपने बीच में डालने हैं। इसी से टेस्ट अच्छा आएगा और टेक्सचर भी biriyani का बहुत ही डिलीशियस हो जाएगा। आपने जो रेस्टोरेंट्स की biriyani खाई होगी उसमें खट्टा खट्टा सा टेस्ट आता है, वो इसी से आता है। ज़ीरा ऐड कर दिया, फिर मैंने इसमें दही ऐड कर दिया। और ये चावलों का आप नाप देख लें, वन के जी राइस थे जो मैंने पकाए हैं। इनको साफ़ करके मैंने भिगो दिया था आधा घंटा पहले। और मसाले में एक बहुत अच्छी इम्पोर्टेंट चीज़ ये जा रही है, केवड़ा एसेंस जा रहा है और हरी मिर्चें जा रही हैं। आपको अगर पसंद हो तो आप बारीक काट के डाल सकते हैं, मुझे मोटी पसंद है, मैंने मोटी ही काट के डाल दी हैं। ये बस मसाला हो चुका है तो इसको ढक कर हम बंद करके रख देंगे ताकि ऑयल जो है वो सारा ऊपर आ जाए। चावलों की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ये है तेज़पात, दो से तीन तेज़पात लिए हैं मैंने, ज़ीरा लिया है, दालचीनी ली है, तीन चार स्टिक्स ली हैं दालचीनी की, लौंगें ली हैं और तीन से चार हरी इलायची ली है मैंने और नमक लिया है। ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये बहुत ही डिलीशियस टेस्ट देती हैं और खुशबू भी बहुत अच्छी आ जाती है चावलों के अंदर। ऑयल और विनेगर भी मैंने ऐड कर दिया था ताकि चावल जो हैं वो खिले खिले बने। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से बहुत अच्छे बन गए हैं। इनको मैंने निकाल दिया था और ये देखिए मैं अब तह लगा रही हूँ। पहले मैंने नीचे घी डाला, उसके ऊपर चावल एंड then मसाला उसका सारा और ऊपर से फिर चावल और ज़रदा रंग डाल दिया था मैंने। और फिर गार्निशिंग के लिए मैंने बिल्कुल पतले पतले से लीमू और टमाटर काटे थे और हरी मिर्चें जो है ना वो मैंने पतली पतली सी काट ली थी। अगर आपको लीमू वगैरह नहीं पसंद तो आप नहीं ऐड करें, बट इसी से टेस्ट आएगा। ये बहुत अच्छे दम में अपना एसेंस छोड़ेंगे तो वो ज़बरदस्त हो जाएगा। biriyani की जान है ये सब चीज़ें। ये धनिया भी ऐड कर दिया था मैंने थोड़ा सा और इसको फिर मैंने दम लगा दिया था तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। फिर से हमने दम खोल दिया। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितने ज़बरदस्त राइस बने हैं, आप देख सकते हैं एक एक दाना कैसे खिल के आ रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त बने हैं। फिर आ, ये हमारा डाल दिए मैं थोड़ा सा मैं कोई और काम करने लगी थी, रायता बना लिया था। ओके जी, ये देख सकते हैं आप ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है। तो अपने इस घर में इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और मुझे फ़ीडबैक दीजिए। अल्लाह।